नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel being a best teacher पर। दोस्तों, KURUKSHETRA UNIVERSITY की तरफ से B.Ed 2 ईयर का जो कोर्स है, यानी कि B.Ed फ़र्स्ट ईयर भी और B.Ed सेकेंड ईयर भी, ठीक है, दोनों का academic calendar जो है, एनुअल academic calendar, उसका शेड्यूल जारी कर दिया गया है। यानी कि आपके 2024-25 सेशन के लिए है, तो 2025 में आपके एग्ज़ाम्स कब होंगे, किस महीने में होंगे, कौन सी डेट से स्टार्ट होंगे, तो वो इसमें बताया हुआ है। तो इसी एनुअल कैलेंडर को हम जो है रेफ़र करेंगे आज के इस वीडियो में, समझेंगे कि एग्ज़ाम्स कब, किस महीने में होंगे, किस डेट से होंगे, प्रैक्टिकल्स कब होंगे, कब आपके टीचिंग डेज़ जो हैं वो फिनिश होंगे, कितने टीचिंग डेज़ रहेंगे। तो जो भी आपका लाइक 2024-25 के लिए ये academic calendar में मेंशन है, चलिए देखते हैं। देखिए, सबसे पहले तो यहाँ पे एडमिशन की डेट मेंशन की हुई है। एडमिशन्स जो हैं वो आपके अगस्त में पाँच, ये आपके शुरू हो गए थे, जुलाई में, 5 जुलाई में शुरू हो गए थे, ठीक है। एडमिशन्स तो देखिए चलते रहे थे। फिर आपका फर्स्ट टीचिंग टर्म जो है 1 अगस्त से ऑफिशियली शुरू हो गया था और फिर आती है दिवाली ब्रेक, और अभी करंटली सेकंड टीचिंग टर्म चल रहा है, ठीक है, जो 4 नवंबर से शुरू हुआ है और 20 दिसंबर को ख़त्म होगा। फिर विंटर वेकेशंस, फिर थर्ड टीचिंग टर्म होगा, फिर होली वेकेशन, फिर फोर्थ टीचिंग टर्म रहेगा। एग्ज़ाम्स जो हैं 2025 के आपके रेगुलर रीअपियर दोनों के, ठीक है, जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं वो भी और साथ में रीअपियर के भी होते हैं, तो वो एग्ज़ाम होंगे 5 मई 2025 से शुरू। ये सभी के लिए है, जो एडेड कॉलेज हैं के यू के के, जो सेल्फ फाइनेंसिंग कॉलेज हैं या एफिलिएटेड कॉलेजेस कह लो, सबके लिए है ये, ठीक है। अगर आप KURUKSHETRA UNIVERSITY से B.Ed कर रहे हो तो ये आपकी पर्टिकुलरली डेट रहने वाली है। 200 डेज़ का जो है एकेडमिक सेशन आपका रहेगा, ठीक है। जैसे ही वो पूरे हो जाते हैं फिर हमारे एग्ज़ाम्स जो हैं आपके B.Ed के शुरू हो जाते हैं। अब देखिए, ये डेट इन्होंने दे तो दी है, दिस डेट ये ऑफिशियल तौर पे academic calendar में आ गई है, बट देखिए KURUKSHETRA UNIVERSITY हमेशा अभी तक जो पैटर्न रहा है, B.Ed सेकेंड ईयर के एग्ज़ाम पहले होते हैं और उसके कहीं एक महीने बाद या थोड़ा और बाद जो है फिर B.Ed फ़र्स्ट ईयर के एग्ज़ाम्स शुरू कराती है यूनिवर्सिटी, ठीक है। बट इस बार जो डेट यूनिवर्सिटी की तरफ से आई है वो 5 मई 2025 दोनों के लिए आई है। B.Ed फ़र्स्ट ईयर भी है इसमें एंड सेकेंड ईयर भी है, ठीक है। तो ये आपकी डेट रहेगी, तो आप उसी हिसाब से अपना प्लान करो। जैसे कि फ़र्स्ट ईयर में बात करें तो फ़र्स्ट ईयर में आठ सब्जेक्ट्स हैं, एट सब्जेक्ट्स की तैयारी आपको करनी है। सेकेंड ईयर में कम है, फोर सब्जेक्ट्स, पर आपको फाइल बहुत सारी बनानी है, तो एग्ज़ाम से पहले अपनी फाइल्स बना के रख लो और फिर अपना जनवरी फरवरी में पढ़ना शुरू कर देना सेकेंड ईयर वाले स्टूडेंट्स। लेकिन ये जिनके आठ सब्जेक्ट हैं, देखिए हर सब्जेक्ट को एक महीना देने का भी टाइम नहीं है, तो आपको अपनी तैयारी जो है वो आज से ही शुरू कर दो। हर जो भी आपका पेपर है उसको ट्वेंटी, फिफ्टीन, ट्वेंटी डेज दो एक सब्जेक्ट को, और उतना इनफ है, ठीक है। KURUKSHETRA UNIVERSITY के लिए अगर आपको नोट्स चाहिए या पिछले पाँच साल के क्वेश्चन पेपर विद आंसर्स वाली बुक चाहिए, वो हमारे पास से मिल जाएगी। आप हमें WhatsApp के माध्यम से कांटेक्ट कर सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में WhatsApp का लिंक गिवन है। साथ में दोस्तों क्लासेस भी हैं, जैसे ये b.Ed सेकेंड ईयर की क्लासेस हैं, ठीक है। इसमें आपको चारों सब्जेक्ट्स मिलेंगे, ठीक है, आपका तीन, तीन जो कॉमन सब्जेक्ट्स हैं वो भी, और इसके अलावा जितने भी ऑप्शनल सब्जेक्ट्स हैं वो इस कोर्स में कवर्ड रहेंगे। लाइव क्लासेस रहेंगी, साथ में लाइव क्लासेस जो होंगी वो रिकॉर्ड भी हो जाएँगी, क्योंकि अधिकतर स्टूडेंट्स लाइव क्लास अटेंड नहीं कर पाते, तो आप उन्हें एग्जाम टाइम तक बाद में भी जितनी मर्जी बार देखना चाहो देख सकते हो, ठीक है। एक साल की वैलिडिटी रहेगी इस कोर्स की, तो आप सभी जो है परचेज कर सकते हो। दो हज़ार का कोर्स है, सिक्सटी थ्री रुपीज़ जो ऊपर है वो टैक्सेस वगैरह है, ठीक है। तो ये आप अभी परचेज करना चाहते हो तो फिफ्टी परसेंट ऑफ के साथ डेफिनेटली ले सकते हो। अब इसके बाद बात करें फ़र्स्ट ईयर की, तो देखिए फ़र्स्ट ईयर के जो छः कॉमन सब्जेक्ट्स हैं वो इसमें कवर होंगे, ठीक है, जो कि आपका कोर्स रहेगा तीन हज़ार का, ऊपर जो एटी नाइन रुपीज़ है ये टैक्सेस है अगेन। तो के यू के फ़र्स्ट ईयर का बैच सिक्स कॉमन सब्जेक्ट्स का ये रहा, और इसके बाद Pedagogy का, Pedagogy के पाँच सौ रुपये का पर सब्जेक्ट रहता है। तो इंग्लिश Pedagogy है आपके पास, हिंदी है, इको है, बायो है, mathematics, social science, physical science, commerce, computer science, home science या संस्कृत, सभी के बैचेस मैंने आपको दिखाए ऐसे अवेलेबल हैं इस प्रकार से। तो आपको करना क्या है, आप इस आ, मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ना ये सभी लिंक्स दिए हुए हैं। आपको जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिए हैं, आप कोर्स के लिए डायरेक्टली उस पर क्लिक कर सकते हो, या हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड कीजिए। और मोबाइल एप्लीकेशन का नाम है बीइंग अ बेस्ट टीचर, ठीक है। जो हमारी यूट्यूब चैनल का नाम है यही नाम है बीइंग अ बेस्ट टीचर। ये आपको गूगल प्ले स्टोर से मिल जाएगी, ठीक है। गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड आप कर सकते हो।
ठीक है, और जो स्टूडेंट्स आईओएस यूज़ करते हैं तो वो ऐप स्टोर से ऐप आपको डाउनलोड करनी है माई इंस्टीट्यूट। ठीक है, माई इंस्टीट्यूट ऐप डाउनलोड करनी है, उसे ओपन करोगे तो वो एक ऑर्गेनाइजेशन कोड मांगेगा। वो ऑर्गेनाइजेशन कोड है T F W N I B. ये ऑर्गेनाइजेशन कोड फिर आपको डालना है और जैसे ही आप ये कोड डालते हो तो आपके पास हमारी मोबाइल एप्लीकेशन जो है अपने आईओएस में भी एक्सेस हो जाएगी। ठीक है, तो इस प्रकार से आप सभी जो है हमारी मोबाइल एप्लीकेशन के साथ ज़रूर जुड़िएगा। KURUKSHETRA UNIVERSITY का सभी मटेरियल आपको वहाँ से मिल जाएगा। जो क्लासेस हैं उसके पीडीएफ्स भी आपको व्यूएबल फॉर्म में देखने को मिलेंगे एप्लीकेशन के अंदर। तो क्लासेस अपने आप में बेस्ट मटेरियल है, या आप क्लासेस ना लेके नोट्स या पिछले पाँच साल के क्वेश्चन पेपर विद आंसर्स वाली बुक्स ले सकते हो। दैट डिपेंड्स अपॉन यू कि आपकी पढ़ने की स्ट्रैटेजी अब तक क्या रही है, आपको कैसे समझ आता है। कुछ स्टूडेंट्स को क्लासेस से ज़्यादा अच्छे से समझ आता है, कुछ को नोट्स से आता है, कुछ स्टूडेंट्स जो है पिछले साल के क्वेश्चन पेपर्स करते हैं सिर्फ। ठीक है, तो जो भी आपकी स्ट्रैटेजी रही है उस प्रकार से कीजिए, बट ये डेट माइंड में रखिएगा विच इज़ फिफ्थ मई दो टू थाउजेंड एंड ट्वेंटी फाइव। इससे आपके जो एग्ज़ाम्स हैं वो स्टार्ट हो रहे हैं। ठीक है, बाकी जो भी छोटी बड़ी अपडेट KURUKSHETRA UNIVERSITY से B.Ed के रिगार्डिंग आएगी वो चैनल के माध्यम से ही आप सभी के साथ सर्वप्रथम शेयर की जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे ऑल पे टिक कर लीजिएगा। साथ में लगे आपको वीडियो किसी भी प्रकार से आपके लिए हेल्पफुल रही है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद।